हेलो दोस्तों, welcome back to my channel tip of the day में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं फिर से कुछ ऐसे tips एंड ट्रिक्स लेकर आई हूं जो आपके डेली लाइफ में बहुत काम आएंगे, जिसे यूज़ करके आप अपने टाइम और पैसे दोनों की बचत कर पाएंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, हमारे घर में बहुत सारे ऐसे कार्डबोर्ड पड़े रहते हैं जिसे हम बेकार समझ कर फेंक देते हैं या इसे यूज नहीं करते हैं, लेकिन आज भी इसे यूज़ करके अपने किचन और अपने घर के लिए बहुत ही यूज़फुल ऑर्गेनाइजर बना सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक कार्डबोर्ड का बॉक्स लिया है और इसके कैप को अच्छे से पहले कट कर लेना है कुछ इस तरीके से। कट करने के बाद क्या करेंगे, हम दोनों जो है कार्डबोर्ड बॉक्स को कुछ इसी तरीके से कट कर लेंगे। अब जो इसके ऊपर का कैप था, अब इसे कट करके इसके अंदर हम डाल देंगे ताकि जो इसका बेस है वो मजबूत हो जाए। अब इन दोनों कार्डबोर्ड बॉक्स को आपस में चिपका देंगे फेविकोल से या फिर इसके ऊपर हम स्टेपलर पिन मार देंगे। तो यहाँ पर मैंने स्टेपलर पिन मारा है ताकि ये अच्छे से सेफ हो जाए और मजबूत भी हो जाए। इसके बाद हमें चाहिए चार बोतल के ढक्कन जो स्टैंड का काम करेगा। तो यहाँ पर इसके ऊपर हमें ग्लू गन की हेल्प से इसे चिपका देना है। चिपकाने के बाद कुछ इस तरीके से ये हमारा ऑर्गेनाइजर बनकर तैयार हो जाएगा। और आप चाहें तो इसके ऊपर प्रिंटेड पेपर चिपका कर इसे और भी खूबसूरत बना सकते हैं। तो आप अपने किचन के लिए छोटे मोटे मसालों के डब्बे रखने के लिए इसे यूज में ले सकते हैं। सबसे अच्छी बात है कि इसे आसानी से आप मूव भी कर सकते हैं और इसके अंदर क्लीनिंग भी कर सकते हैं। और इसे अपनी किचन काउंटर पे कहीं पर भी रख देंगे, कम स्पेस में बहुत सारे आपके जो है मसालों के डब्बे इसके ऊपर आ जाएंगे। इसमें आप कप भी रख सकते हैं, बाउल भी रख सकते हैं, ग्लास भी रख सकते हैं। ये मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइजर है और इसे आप जो है बुक भी रखने के लिए यूज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर आगे बुक रखा है और पीछे मैंने कॉपी रखी है, जिसे आप निकालना और रखना बहुत ही ईजी हो जाएगा। ऐसा लगा ये ऑर्गेनाइजर आइडिया, I hope आप सभी को पसंद आया होगा। दोस्तों, संतरे का सीजन चल रहा है और संतरा खाना सभी को पसंद है, लेकिन इसका जूस बनाना बहुत ही झंझट का काम लगता है। लेकिन आज मैं कुछ ऐसा ट्रिक बताऊंगी दोस्तों जिससे आप अपने संतरे का जूस बिल्कुल प्योर बनाएंगे। तो यहाँ पर आपको लेना है एक छोटी सी बॉटल जो हर घर में इजीली मिल जाती है। संतरे को मैंने सेंटर से कट कर लिया है कुछ इस तरीके से। अब जो है बॉटल के रैपर को अच्छे से निकाल कर इसे हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे। और जो पीछे का बॉटम है दोस्तों, यही हमारा जो है बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा संतरे के जूस को निकालने के लिए। कैसे निकालेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम संतरे को लेंगे और बाटल को घुमाते हुए इसके अंदर डालेंगे। जैसे आप इसे घुमाते हुए इसके अंदर डालेंगे, आप देखेंगे दोस्तों बहुत सारे जूस जो है बाहर निकल कर आ जाएंगे। कुछ इस तरीके से आप जो है हर जो है संतरे के अंदर आप बाटल को घुमाते हुए अंदर डालेंगे और आप देखेंगे बहुत सारे जूस आपके बाउल में आ जाएंगे और बहुत ही ईजी हो जाता है इसे निकालना। ना ही आपको मिक्सर की ज़रूरत पड़ती है, ना ही किसी टूल्स की ज़रूरत पड़ती है और बहुत सारे जूस आपको मिनटों में मिल जाएंगे।
दोस्तों, आपको बिल्कुल फ्रेश और बिल्कुल प्योर जूस आपको घर पर ही मिल जाएँगे और आप इसे सुबह सुबह ही निकाल कर पी सकते हैं। आप देख सकते हैं इसके सारे जो है छिलके के जूस निकल चुके हैं और अब आप इसे छान कर पी सकते हैं। दोस्तों, बहुत ही ईजी हो जाता है और सभी को बहुत पसंद भी आता है क्योंकि घर पर बिल्कुल फ्रेश और बिल्कुल प्योर जूस आपको मिल जाता है पीने के लिए। तो दोस्तों, अगर नेक्स्ट टाइम जूस पीने का मन हो तो घर पर ही बिल्कुल प्योर एंड फ्रेश जूस बनाकर पी सकते हैं सिर्फ एक बॉटल के थ्रू। दोस्तों, हमारे घर में बच्चे तो पेन लिखने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन उसके कैप का क्या? कैप का भी आज हम बहुत ही बढ़िया यूज़ बताने वाले हैं। चलिए देखते हैं। पेन के कैप का यूज़ तो बहुत सारे हैं दोस्तों, आप मेरे वीडियो पे जाकर देख सकते हैं। दोस्तों, जब भी बच्चे बुक पढ़ते हैं तो फ़ैन चलती है और फ़ैन चलने की वजह से जो इसके पन्ने हैं वो उड़ने लगते हैं, जिससे बच्चे जो है काफ़ी परेशान हो जाते हैं। करना क्या है, जो भी पेज बच्चे पढ़ रहे हैं इसके पेज के ऊपर इसे फिक्स कर देना है कुछ इस तरीके से। अब आपका फ़ैन कितना भी चले या कितना भी हवा आए, ये पेज उड़ने वाला नहीं है और जो भी पेज आप पढ़ रहे हैं वो पेज बिल्कुल भी मिस नहीं होने वाला है। और जब भी पेज खोलेंगे वही पेज आपको खुल जाने वाली है बहुत ही ईजिली। आई होप वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रही होगी। नेक्स्ट टिप दोस्तों हमारे किचन से लेकर है। जब भी हम पूड़ी पकौड़े तलते हैं तो क्या होता है दोस्तों, हमारे तेल जो है बहुत ही गंदे हो जाते हैं, जिससे कि इसे साफ़ करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन इसे हम नॉर्मली क्या करते हैं, इसे छन्नी से छान देते हैं जो बहुत ही गंदे रह जाते हैं और बिल्कुल अच्छे से क्लीन नहीं हो पाता है। लेकिन आज मैं ऐसा तरीका बताऊंगी जिससे आपका तेल जो है बिल्कुल प्योर हो जाएगा और बहुत ही नीट एंड क्लीन हो जाएगा। आपको करना क्या है दोस्तों, एक बाउल लेना है, उसके ऊपर छन्नी रखना है, उसके ऊपर एक टिश्यू पेपर रखना है और टिश्यू पेपर के ऊपर अपने तेल को इसे छान लीजिए। टिश्यू पेपर से तेल आपके जो है बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएंगे। टिश्यू पेपर क्या करता है दोस्तों, तेल के जितने भी गंदे कण होते हैं वो टिश्यू पेपर के ऊपर आ जाते हैं और बहुत ही अच्छे से नीट एंड क्लीन आपके तेल छन जाते हैं। बस टाइम लगता है दोस्तों, इसे आधे घंटे के लिए आप छोड़ देंगे और आप देखेंगे आपका जो तेल है बिल्कुल अच्छे से नीट एंड क्लीन हो जाता है। आधा घंटा हो चुका है, अब आपको मैं तेल दिखाती हूँ दोस्तों, कोई बता भी नहीं पाएगा कि ये जो तेल है वो यूज किया हुआ है। एक टिश्यू पेपर की हेल्प से आप अपने तेल के एक एक गंदे कण को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इससे बेस्ट तरीका कोई हो ही नहीं सकता है तेल को साफ करने का। आई होप वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रही होगी। दोस्तों हम अपने किचन में बहुत तरीके के अचार रखते हैं, लेकिन इसे कैसे रखें, कैसे यूज करें, कैसे इसे सर्व करें, आज मैं इस वीडियो में एक छोटी सी टिप देना चाहूँगी, लेकिन बहुत काम की टिप है दोस्तों। आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले आप जब भी अचार बनाएं तो उसे शीशे के जार में ही बनाकर रखें। और दूसरी बात, जब भी आप अपने अचार को सर्व करें, उसे सर्व करने के लिए आप लकड़ी के चम्मच का ही यूज़ करें, चाहे कोई सा भी अचार हो। और नींबू का अचार हो तो बिल्कुल जो है स्टील का यूज़ ना करें या फिर प्लास्टिक के कंटेनर में उसे बिल्कुल ना रखें। अचार को सर्व करने के लिए हमेशा लकड़ी के चम्मच का यूज़ करें और उसे रखने के लिए हमेशा जो है कांच के बर्तन का यूज़ करें। और भूल कर भी स्टील के चम्मच का यूज़ ना करें, ना ही अचार में अपने स्टील के चम्मच को छोड़े। इससे आपका अचार भी ख़राब होगा और स्टील के चम्मच भी ख़राब होंगे, क्योंकि अचार में बहुत बड़ा एसिड होता है। तो इस तरीके से आप अपने अचार को बचा सकते हैं। दूसरा टिप दोस्तों, नमक में भी कभी भी स्टील का चम्मच या फिर प्लास्टिक का चम्मच यूज़ ना करें। हमेशा जो है वुडन स्पून का यूज़ करें, हमेशा लकड़ी के चम्मच का यूज़ करें। ये नमक भी बिल्कुल सेम काम करता है जैसा कि अचार काम करता है। तो इस तरीके से आप भी स्टील का यूज़ बिल्कुल ना करें, हमेशा जो है वुडन स्पून का यूज़ करें, अपने नमक हो या फिर अचार हो। दोस्तों, जब भी हम घर में पोछा लगाते हैं वाइपर में कपड़ा लगाकर, तो क्या होता है, बार बार कपड़ा घिसक जाता है या फिर निकल जाता है और उसे हम बार बार ठीक करते रहते हैं अपने हाथों से, और उसे हमें छूना पड़ता है और बार बार जो है अपने हाथों को गंदा करना पड़ता है। लेकिन आज मैं कुछ ऐसा ट्रिक बताऊंगी दोस्तों जिससे आपको ना ही छूने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही उसे ठीक करने की ज़रूरत पड़ेगी और एक बार में ही आपका जो है घर बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएगा। सबसे पहले जिससे आप पोछा लगाते हैं उसे फैला लें, उसके ऊपर वाइपर रखें और अपने तौलियों को अच्छे से फोल्ड कर ले वाइपर के ऊपर। और इससे क्या करना है, अपने क्लॉथ क्लिप को उसके ऊपर लगा देना है जहाँ पर भी आप अपने कपड़े को फोल्ड किए हैं। तो यहाँ पर मैंने फोल्ड करके अपने क्लॉथ क्लिप को लगा लेना है और इस तरीके से आपका जो पोछा है बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। और अब चाहे जैसे भी आप पोछा लगाएंगे ये बिल्कुल हिलने वाला नहीं है और ना ही निकलने वाला है। और इससे आपका एक बार में ही सारे घर की क्लीनिंग हो जाएगी और ना ही इसे बार बार आपको छूने की ज़रूरत पड़ेगी। और जब आप चाहें इसे अच्छे से पोछा मार सकते हैं, चाहे वो कहीं पर भी पोछा हो, चाहे वो बेड के नीचे हो या फ्रिज के नीचे हो या फिर अलमीरा के नीचे हो। तो इस तरीके से अगर क्लॉथ क्लिप की हेल्प से आप जो है पोछा मारेंगे दोस्तों, एक बार में ही सारी क्लीनिंग हो जाएगी और ना ही आपको बार बार पोछा छूने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही झुकने की ज़रूरत पड़ेगी। I hope आप सभी के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी दोस्तों। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे ही कुछ tips एंड ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए।